पंजाब के अंदर ये सारी अक्टिविटी करना बहुत ही मुश्किल था, तो तल्विंदर सिंग परमार जो था, वो कैनेडा पहुच चुका था और वहीं से बबबर खालसा को ऑपरेट करना था 1981 में इसने पंजाब के दो पुलिस वालों को वहीं से बैठे बैठे मरवा दिया था, और ये पहली बार था जब इंडिया की तरफ से इंदरा गांदी जी ने कैनेडा की जो ओफिशल से उनसे बात करी थी और उनसे कहा था कि ये जो तल्विंदर सिंग है, ये कैनेडा के साथ, पूरे वर्ड के जो सिक थे, वो बहुत ही बुरी तरीके से गुस्सा हो जाते, और इंडिया के बाहर जो था, वो काफी एक्टिविटी शुरू हो गई थी, इस्पेशली कैनेडा के अंदर, इंडिया अगेंस जो एक्टिविटी थी, वो बहुत ही तेज हो गई थी और 1984 में दुबारा से इंडरा गांदी जी ने कैनेडा के जो पीम थे, उनको लेटर लिखा था, लेकिन उससे होता कुछ नहीं है, उसके जज़ दो महीने बाद ही, इंडरा गांदी जो थी, उनके उपर अटाक हो जाता है, उनकी डेथ हो जाती है